तो गाइज क्या आपको पता है पैसे की असली कीमत क्या है? क्या आपने आज तक पैसे की कीमत को पहचाना है गाइज? अगर गाइज आप भी ट्रेडिंग में पैसा लगा रहे हैं, आप भी इंट्राडे में ट्रेड कर रहे हैं, आप भी बैंक निफ्टी में या फिर निफ्टी बैंक में ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप भी किसी इंडेक्स में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर ऑप्शन चेन में ट्रेडिंग कर रहे हैं, या आप स्टॉक्स में इंट्राडे ट्रेडिंग कर रहे हैं, क्या आपको रियल में पता है आपकी उस पैसे की वैल्यू क्या है? अगर नहीं पता है तो गाइज आज ये वीडियो मैंने सिर्फ आज के लिए ही खासकर बनाई है कि आप पैसे के बारे में पहले जानें, पहले उस पैसे के बारे में समझे। गाइज पैसा कमाना बहुत आसान है, आप पैसा कमा सकते हैं। आप कोई जॉब पकड़ लीजिए, आप कोई ट्यूशन सेंटर स्टार्ट कर दीजिए, आप कोई मजदूरी का काम कर लीजिए, किसी दुकान पर लग जाइए, पैसा कमाना आसान है। सबसे हार्ड काम क्या है, आप उस पर्टिकुलर पैसे से, कमाए हुए पैसे से पैसा कैसे अर्न करेंगे। जितने भी आज तक के हमारे जो है stock market में जितने भी बड़े बड़े प्लेयर्स हुए हैं, उन्होंने क्या किया है, उन्होंने अपने पैसे को इस तरीके से एडजस्ट करके रखा है कि पैसा उनके लिए अर्न करेगा, वो पैसे के लिए काम नहीं करते हैं। अगर आप खुद पैसे के लिए काम करते हैं, let's say आप इंटरडे में ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप पूरे दिन चार्ट को देख रहे हैं, या फिर आप बैंक निफ्टी में आप जो है ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप पूरे दिन बैठ के चार्ट को देख रहे हैं, तो वहां पे आपका पैसा काम नहीं कर रहा, आप प्रॉफिटेबल है, लॉस में है, वो एक सेपरेट आपका एंटिटी हो गया। बट आप वहां पे खुद आप जॉब कर रहे हैं। आप मॉर्निंग में 9 बजे बैठते हैं जब आपकी मार्केट स्टार्ट होती है, आप इवनिंग में 3 बजे के करीब जो है हट जाते हैं जब आपकी मार्केट क्लोज होती है। तो आप पैसे के लिए काम कर रहे हैं, पैसा आपके लिए नहीं काम कर रहा है। तो आज मैं इसी चीज़ को, इसी कॉन्सेप्ट को आपको क्लियर करने के लिए हमारे वीडियो बना रहा हूँ, ताकि आपको पता लग सके कि आपको अपने पैसे को किस तरीके से काम पे लगाना है, अपने पैसे से किस तरीके से जो है पैसा कमाना है। ज़रूरी नहीं है कि आप शेयर मार्केट में उस पैसे से इन्वेस्ट करें, आपके पास बहुत अलग अपॉर्चुनिटीज़ भी हो सकती हैं। उसी के बारे में आज हम बात करेंगे, प्रॉपर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। ये गाइस चैनल इसीलिए बनाया गया है ताकि आप एजुकेट हो सके पैसों के बारे में, फाइनेंस के बारे में, ताकि आपको रियल में पता लग सके पैसे की असली वैल्यू क्या है। सबसे पहले मैं इतने अच्छे उदाहरण से आपको बताऊंगा कि पैसे की रियल वैल्यू क्या है, तब उसके बाद हम स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो को आगे प्रोसेस करेंगे। तो चलिए गाइस इस कॉन्सेप्ट को आज हम स्टार्ट करते हैं और आपको हम बताते हैं इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पैसा क्या होता है? पैसे का नाम लेते के साथ ही क्या मन में आता है? सबसे पहले मन में ये आता है कि मेरे पास हो। जिसके पास है वो और चाहता है कि मेरे पास और ज़्यादा हो, जिसके पास नहीं है वो चाहता है कि हो, जिसके पास अपार में है वो चाहता है उससे भी ज़्यादा अपार में हो। मतलब इसकी लिमिट ख़त्म नहीं होती है, पैसे की लिमिट कभी ख़त्म नहीं होती है। और पैसे के बारे में आपको कभी भी स्कूल में नहीं पढ़ाया जाता है। आपने चाहे इकोनॉमिक्स ले रखी हो अपनी 10th 12th में, चाहे ना ले रखी हो, परंतु आपको पैसों के बारे में फाइनेंस की एजुकेशन नहीं दी जाती है।
क्यों नहीं दी जाती है? क्योंकि स्कूल में जो तैयार किए जाते हैं ना, स्कूल में जो एम्प्लॉयज़ तैयार किए जाते हैं वो एम्प्लॉयज़ होते हैं। स्कूल में जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो एम्प्लॉयज़ के तौर पे तैयार किए जाते हैं कि आपको पढ़ना है, आपको एजुकेट होना है, 10th 12th पास करनी है, फिर आपको ग्रेजुएशन करनी है, फिर पोस्ट ग्रेजुएशन करनी है, और इतना सब करने के बाद आपकी उम्र हो जाती है 20 से 24 साल के आसपास। जैसे आप 20 से 24 साल के आसपास हो जाते हो, घर की जिम्मेदारियाँ आनी स्टार्ट हो जाती हैं। घर की जिम्मेदारियाँ आप सीखते हो, पैसे के बारे में आपने कभी नहीं पढ़ा होगा, पैसे के बारे में आपने नहीं पढ़ा, घर की जिम्मेदारी आपके सिर पे आ चुकी है। इसी दौरान आप क्या करते हो, एक जॉब पकड़ लेते हो। आपने जॉब पकड़ ली, जॉब तक सही है, सबका ये रूटीन है। इंडिया की अगर हम बात करें, इंडिया में 90% पर्सन यही कर रहा है। मैं भी उसमें इंक्लूडेड हूँ, मैं आपसे सेपरेट नहीं हूँ, मैं भी आप ही के जैसा भाई हूँ, आप जो मेरी बहन है भाई है, आप ही के जैसा मैं भी हूँ। बट मैंने फाइनेंस के बारे में जानकारी इकट्ठी की है। इसकी एक एज ग्रुप मैंने डिफाइन की है अपने मानने से। इसकी एज ग्रुप ये होती है, आप 18 ईयर से 25 ईयर्स तक की जो एक गैप होता है, जितने भी यूथ है हमारे 18 साल से 25 साल के बीच में, उनसे आप पैसे के बारे में पूछेंगे, वो सिर्फ आपको इतना ही बता पाएंगे कि पैसा होता है, आप कमाते हो, मेहनत करते हो और पैसा आपको मिल जाए। आप जितनी मेहनत करते हो उतना पैसा आपको मिलता है। ये होता है 18-25 साल के बीच की एज की बात। अगर हम इसको थोड़ा एक्सटेंड करें, 25 साल से 35 साल के बीच की जो रेंज होती है, 25 साल के जो पर्सन है और जो 35 साल के बीच में जो हमारे भाई बहन हैं, उनके जो कॉन्सेप्ट होता है वो क्या सोचते हैं, वो ये सोचते हैं सेटल्ड जॉब वो अपनी, जिसमें आपका फिक्स्ड अमाउंट आता रहे, हमारी बच्चों की फीस वगैरह सब उसमें सेट होती रही है, कुछ हमारी सेविंग्स हमारे घर पे रहें, और उसके पास जो कुछ बचता है थोड़ा बहुत, वो उसको इन्वेस्ट करने की अपनी सोच रखते हैं ताकि उनका पैसे से पैसा कमाया जाए। अब क्या चल रहा है, उसके ऊपर की जो उम्र वाली है, जैसे 35 साल से ऊपर के जो प्लस के पर्सनस हैं, वो इन्वेस्टमेंट ही करते हैं अपना, ठीक है, इनको रखते हैं एक साइड में। अब मैं मेन मुद्दे की बात करता हूँ। मेन मुद्दे की बात यह है, आप रिक्शा पकड़ के चलिए, एक उदाहरण देता हूँ, आप रिक्शा पकड़ के चलिए, आप गली नंबर ए से लेके गली नंबर सी में जाइए, एक रिक्शा पकड़ के। रिक्शा वाला भाई आपको बोलेगा कि मैं यहाँ से लेके इतने किलोमीटर जाऊँगा और आपसे मैं 100 रुपीज़ चार्ज करूँगा। एक बहुत सिंपल सा उदाहरण मैं आपको दे रहा हूँ। आप चाहे 18 से 25 साल के बंदे हो, 25 से 35 साल के हो, 35 साल से प्लस हो, वो आपको एक ही चार्ज करेगा, गली ए से लेके गली सी तक 100 रुपीज़। आप क्या करते हैं, उसको नेगोशिएट करते हैं, आप कोशिश करते हैं कि नहीं भैया आप 100 रुपीज़ की जगह आपको हम 80 रुपीज़ देंगे या लेट से 90 रुपीज़ देंगे। आप वहाँ पे 10 रुपीज़ का 20 रुपीज़ का उनसे बार्गेन करते हो, और most of the time rickshaw वाला मान भी जाता है। Most of the time bargaining आपकी होगी अगर वो मीटर के हिसाब से नहीं चलता। इंडिया में बताऊँ, इंडिया में 10 ही परसेंट ऑटो वाले होंगे जो मीटर के हिसाब से चलते हैं, बाकी 90% ऑटो वाले आज भी बार्गेनिंग के अनुसार ही चलते हैं। तो वो 10 से 20 रुपीज़ जो आप बार्गेन करके बचाते हो ना, वो आपको रियल में बताता है कि पैसे की वैल्यू क्या है।
आप 20 रुपये लेने के लिए उससे नेगोशिएट करते हैं, अपनी 5 मिनट या 10 मिनट वेस्ट करते हैं, उसके साथ बात करते हैं, वो आपकी वेस्टेज नहीं हुई। कभी भी उसको ये मत समझना कि आपकी वेस्टेज हुई है। उसने आपको इतनी अच्छी शिक्षा दी है, उतनी अच्छी शिक्षा दी है। मैं हमेशा ये मानता हूँ कि नेगोशिएट आपको करना चाहिए, आपको अपने एक एक रुपये के लिए लड़ना चाहिए। अगर आप कहीं से 1 रुपया बचा सकते हैं तो आप बचाइए, कोशिश कीजिए उसको बचाने की। जरूरी नहीं है कि आप हर जगह पे बचाएंगे, कुछ जगह पे सिचुएशन होती है आपको उतना ही पे करना पड़ता है, पर जहाँ पे आप बचा सकते हैं वहाँ पे आप बचाइए। क्यों? क्योंकि पैसा बहुत मेहनत से कमाया जाता है और मेहनत से कमाने के बाद उसको बचा के कैसे रखना है वो उससे भी ज़्यादा मेहनत का काम है। पैसा कमा कोई भी लेता है पर उसको बचा के कैसे रखना है वो उससे भी ज़्यादा मेहनत का काम है। हो सकता है आपको वीडियो आज बहुत ही बोरिंग लगे, क्योंकि ऐसा कॉन्सेप्ट मैं नहीं लाता हूँ। मैं आपको बस ट्रेडिंग के बारे में, आपको इन्वेस्टमेंट के बारे में, आपको जो है मार्केट के बारे में समझाता हूँ, बट पैसे की जानकारी होना भी बहुत बड़ी वैल्यू है। अब सब आपका एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, अब आपके उदाहरण पे मैं आता हूँ। आप ट्रेडिंग करते हैं, आज आपने बैंक निफ्टी की कॉल ले ली या पुट ले लिया, आपने कुछ भी ले लिया, आपने स्टॉक्स में ट्रेडिंग करी या फिर इंट्राडे में ट्रेडिंग की। आपने सपोज कीजिए 1000 रुपीज़ आप इन्वेस्ट कर रहे हो एक ट्रेड लेने में, सिर्फ 1000 रुपीज़। हो सकता है आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से या फिर अपने जो है पैसों के हिसाब से बड़ी क्वांटिटी में आप खेल रहे हो या फिर आप छोटी क्वांटिटी में ले रहे हो। मैं एक उदाहरण के तौर पे 1000 रुपीज़ का आपके सामने उदाहरण लेता हूँ। आपने 1000 रुपीज़ लगा दिए, उस 1000 रुपीज़ की आप कीमत ये समझिए, जो आपके अकाउंट में नंबर थे, आपके सिर्फ नंबर कम हुए 1000, सिर्फ नंबर, न्यूमेरिकल डिजिट आपकी ख़त्म हुई है। आपके पीसी में आप कर रहे हो या फिर आप मोबाइल में कर रहे हो, आपके नंबर। अगर मैं आपको बोलूँ कि आप पर्सन ए को 1000 रुपीज़ अपने पर्स से दीजिए निकाल के, तो आप पर्स खोलेंगे, पर्स में से पैसा निकालेंगे, पैसा गिनेंगे, तब उसको देंगे। जब उसको देंगे ना तब आपको रियल में पता लगेगा। जब आप रियल में कैश लेते हो ना हाथ में, और जब किसी पर्सन को देते हो तब आपको रियल में पता लगता है कि 1000 रुपीज़ आपने दिए कितने उसको, एक्चुअल में आपने कितने पैसे पी गए। अगर आपके अकाउंट में से 1000 रुपीज़ जैसे आप बाय करते हो ना, ट्रेड लेते हो, तब आपको नहीं पता रहता कि आपने 1000 रुपीज़ इन्वेस्ट कर दिया, क्योंकि वो आपने कैश करके, गिनती करके, नोटों को देखते हुए नहीं किया। इसी को बोलते हैं साइकोलॉजी। अगर आप अपने पर्स में से निकाल के एक एक रुपया गिन के किसी पर्सन को देते हो 1000 रुपीज़, तब आपको एक्चुअली पता लगता है कि मेरा लॉस हुआ कितना है। अगर आपके वो 1000 रुपीज़ ट्रेड में चले गए ना, तो आपको उस 1000 रुपीज़ की कीमत तब पता लगेगी एक्चुअल में जब आपकी पर्स से वो निकल के जाएंगे। अगर आपके नंबर कम होते हैं, जैसे कि आपके ट्रेडिंग के अकाउंट में से 1000 नंबर डिजिट कम हो रहे हैं, वो आपको मायने नहीं देता है। इसी चीज़ को बोलते हैं। कोशिश ये कीजिए जितना आपका बजट है, आप सपोज कीजिए एक एवरेज में मान के चलता हूँ, आप 10,000 से लगा के 50,000 के बीच में एक सैलरी जो है लेते हैं। आप जो कमाते हैं मंथली वो 10,000 से लेके 50,000 का एक मिड रेंज होता है। इतने रेंज में अप्रोक्सीमेटली हमारे इंडिया के बंदे आ जाते हैं, ठीक है। तो उसमें से मैं एक एवरेज मानता हूँ 10 से 50 के बीच का 25,000 का एक एवरेज मानता हूँ कि 25,000 आप मंथली सैलरी परचेज ले रहे हैं। 25,000 में से आपको मार्केट में जो पैसा लगाना है ना, उसका सिर्फ 10% ही लगाना है, यानी कि 25,000 का जो 10% होता है वो 2,500 रुपीज़ होते हैं। और वो 2,500 रुपीज़ आपको जो मार्केट में आपने लगा दिए ना, वो ये नहीं सोचना है आपको कि ये मुझे रिटर्न होंगे कभी भी। पहली बात तो ये, आपने जो लगा दिया वो समझ लीजिए वो ख़त्म हो गया, आपकी जेब से ऐसे कैश करके अकाउंट चला गया, आपने वो लॉस ले लिया, आपका वो लॉस हो चुका है, हो गया। इसके बाद उस 2500 रुपये को इस तरीके से आपको एडजस्ट करके चलना है। ये नहीं है कि कोई भी आपको बोले कि ये बाय कर लो, ये सेल कर लो, आज इस स्टॉक को बाय कर लो, आज इस स्टॉक को सेल कर लो। आपको प्रॉपर उसको नॉलेज निकालने की, आपको जो है 2500 रुपये अगर आप कैश करके काउंट करके किसी को देंगे तो आप उसमें कितनी नॉलेज रखते हैं, उस पर्सन पे कितना भरोसा करते हैं, उस पर्सन की सारी जानकारी निकाल लेंगे आप कि कहीं मेरा पैसा लेके भाग तो नहीं जाएगा, कहीं ये मेरा पैसा रिटर्न होगा कि नहीं होगा, कितनी आप इंक्वायरी रखते हैं उस चीज़ के बारे में। क्या ये रियल में आपको 2500 के 3000 रुपये बना के दे देगा अगर आप किसी को पैसा देते हो? या आप सपोज कीजिए आप किसी को जो है इंटरेस्ट पे पैसा देते हैं 2500 रुपये, 2500 रुपये का इंटरेस्ट आप सपोज करके चलते हैं, उससे 2% या 3% का लेंगे, तो क्या आप उसको ऐसे ही दे देंगे? क्या उसके बारे में आप हिस्ट्री नहीं जानेंगे कि वो पर्सन है कौन, किसके रिलेटिव में आता है, उसका निज निवास स्थान कहाँ पे है, क्या वो एक्चुअल में कोई बिजनेस भी ऑन करता है या फिर कुछ काम करता है जो आपके 2500 रुपये रिटर्न कर देगा, वो किस तरीके से करेगा, कितने टाइम में करेगा। इन सब चीज़ों को आप जब इंटरेस्ट पे देने के टाइम पर आप जो है निकालते हो, तो क्या आपका फ़र्ज नहीं बनता जब आप कोई ट्रेड ले रहे हो उस कंपनी के बारे में प्रॉपर तरीके से नॉलेज निकालना कि उस कंपनी की परफॉर्मेंस क्या है, वो कंपनी है क्या, उस कंपनी का ब्रांड नेम क्या है, ब्रांड की पॉपुलैरिटी क्या है, या कंपनी मोनोपोली है अपने ब्रांड में, इंडस्ट्री की क्या है, बिजनेस क्या है, फ्यूचर ग्रोथ क्या है उस कंपनी के, क्या मेरा पैसा रिटर्न भी हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, कितने महीने तक हो जाएगा। अगर आप पर डे में आप बैंक निफ्टी में ट्रेड कर रहे हो, पूरे दिन में ट्रेड कर रहे हो, आप ट्रेड पे ट्रेड करते जा रहे हो, आप कुछ भी नहीं सोच रहे हो। मैं लिटरली बता रहा हूँ, लॉस लेके बैठना है। आज प्रॉफिट हो सकता है, कल प्रॉफिट हो सकता है, परसों इतना लॉस हो जाएगा कि दोनों दिन का प्रॉफिट जीरो हो जाएगा। मंथली एवरेज निकाल के देख लेना, आपको पता लग जाएगा पैसे की वैल्यू क्या होती है। जितना मंथली एवरेज में आपका लॉस या प्रॉफिट हुआ है ना, उसको अपने परस से निकाल के रखना। आप सपोज कीजिए आपने पूरे महीने में 5,000 का लॉस किया है, मैं लॉस की बात करता हूँ, 5,000 रुपये अपने परस से निकाल के गिनती करके रखना, तब आपको पता लगेगा एक्चुअल में लॉस कितना हुआ है। या फिर आपने सपोज कीजिए 5,000 का प्रॉफिट किया, तो परस में से 5,000 निकाल के आप रखेंगे ना, तब आपके एक्चुअल में पता लगेगा कि मैंने कमाया कितना है। उसकी वैल्यू को समझिए। अगर कोई भिखारी आपके घर के बाहर आ जाए और आपको उसको भीख देनी पड़े, आप निकाल के 5000 रुपीज़ नहीं दे देंगे उसको, जो आप एक दिन में लॉस ले रहे हो। आप उसको अपनी लिमिट के अनुसार देंगे, 5 रुपये, 10 रुपये, 15 रुपये, 100 रुपये, जो भी आपकी लिमिट हो, 1 रुपया अपनी लिमिट के हिसाब से देंगे। फिर आप ट्रेडिंग करते टाइम अपनी लिमिट के हिसाब से पैसा क्यों नहीं इन्वेस्ट करते? पैसे से पैसा कमाना है हमको, हमें पैसे के लिए जॉब नहीं करनी। ये चीज़ ज़रूर से आपको याद रखनी है। हमने अगर कोई चीज़ इन्वेस्ट की है ना, उससे हमें पैसा आना चाहिए, हम उसके लिए काम नहीं करेंगे। आप एक उदाहरण और देता हूँ, आप कोई हॉस्टल बनाते हैं अपने यहाँ पे, या फिर आप अपने घर पे एक कमरा किराए पे देते हैं, आपने वो कमरा किराए पे दे दिया, अब आपको उसकी चिंता फिक्र करने की जरूरत नहीं है कि मुझे सुबह जाके भी देखना है मेरा किराएदार क्या कर रहा है, मुझे शाम को भी जाके देखना है मेरा किराएदार क्या करना है। आपको उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपको अपने किराएदार पे महीने के लास्ट में जाके ही देखना है, अपना किराया लेना है और अपना फ्री हो जाना है। पूरा महीना अपने किसी दूसरे काम में यूज़ करना है, किसी दूसरी चीज़ में यूज़ करना है। पूरा दिन बैठ के उस किराएदार को नहीं देखना है कि ये मेरा किराया दे भी पाएगा कि नहीं दे पाएगा, वो अपने आप ओवरऑल आपको रिटर्न दे देगा। इसी तरीके से stock market में मैं करता हूँ शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग। आपको मैं रियल बताऊँ, मैं इन्वेस्ट कर देता हूँ ना तो मैं पूरे दिन बैठ के चार्ट देखता हूँ, ना मैं मार्केट खुलने का या बंद करने का वेट देखता हूँ। मैं क्या करता हूँ, 2 दिन में या 3 दिन में मैं ये देख लेता हूँ चार्ट हमारा चल क्या रहा है पर डे के हिसाब से। पर डे के हिसाब से जब चार्ट देने पे मुझे लगता है कि हाँ यहाँ पे हम बाय कर सकते हैं, बाय करने से भी पहले फिर मैं पर्टिकुलर उस कंपनी के बारे में रिसर्च करता हूँ कि ये पर्टिकुलर कंपनी आज डाउन क्यों है, ऐसा क्या कारण है, सेल्स इसकी डाउन चली गई, सेल्स डाउन जाने का टेम्पोररी कोई कारण है या परमानेंट सेल्स डाउन है, क्या इस कंपनी का कोई कॉम्पिटिटर मार्केट में आ गया, या फिर ये जो कंपनी है किसी कारणवश जो है अभी डाउन पे चल रही है, यहाँ से हमें प्रॉफिट हो भी सकता है कि नहीं हो सकता है, उनके सीईओज में कोई अनबन तो नहीं हो गई, उनकी पार्टनरशिप में तो कोई अनबन नहीं हो गई, उनका रॉ मटेरियल तो महंगा नहीं हो गया, उनके फ्यूचर ग्रोथ में तो कोई आशा नहीं है, उस इंडस्ट्री में तो कोई इश्यू नहीं हो गया। इन सब चीज़ों की जानकारी निकालने के बाद जब मैं 100% सेटिस्फाई हो जाता हूँ कि हाँ मेरा पैसा यहाँ से रिटर्न हो जाएगा, तब मैं उसको उसमें इन्वेस्ट करता हूँ। इसी तरीके से आपको भी अपने पैसे की कदर करनी आनी चाहिए गाइस। अगर आप पैसे की कदर करना सीख गए तो आपको प्रॉफिटेबल होने से कोई नहीं रोक सकता। आशा और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो आज हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आपको 1% भी ये लगता है कि मैंने आपकी एजुकेशन में हिस्सेदारी ली है, ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। अगर आपका कोई भी अभी भी डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके मुझे बताइए, मैं आपके लिए पर्सनल जो है मैसेज करूँगा। पर किसी भी टिप्स के लिए, किसी भी स्टॉक्स की जानकारी के लिए बिल्कुल भी मैसेज मत कीजिएगा। अगर एजुकेशन के पर्पज़ से चाहिए तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको जवाब देने के लिए 100% तैयार बैठा हूँ। आज की वीडियो को यहीं पर रैपअप करते हैं गाइस, धन्यवाद।